हेलो बच्चों, क्या हाल है? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है योगेश वर्मा। आप सभी का YSR Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि बच्चों हमने अपने लास्ट वीडियो में टू पॉइंट टू एक्सरसाइज पूरा कंप्लीट कर लिया है एंड टू पॉइंट थ्री का हमने सारा का सारा बेसिक जो है वो हमारे प्रीवियस वीडियो में देखा था। तो अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहे हैं तो कृपया करके पहले फर्स्ट वाला इसके प्रीवियस वीडियो देखें ताकि आपको समझे कि हम जो रिडक्शन और इन्वर्जन मेथड के थ्रू लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने वाले हैं वो कैसे होगा। ठीक है, आज हम तो भाई सवाल करने वाले हैं सीधे सीधे बच्चों, क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। सो, हमको जो है बच्चों सॉल्व करना है equation by inversion method. Inversion method से जो है हमको इक्वेशन कंप्लीट को सॉल्व करके लीनियर इक्वेशन की वैल्यू यानी कि एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। देखिए एक्स वाई की वैल्यू निकालना आपने टेंथ क्लास में सीखा है, नाइन्थ क्लास में सीखा है, वहां भी किया है हमने। इवन आपने टेंथ में क्रैमर्स रूल भी यूज किया, फिर इलेवेंथ में हमने क्रैमर्स रूल देखा। आंसर वही आएगा, जैसे उन मेथड से जो आंसर आएगा वो भी सेम आंसर इसी मेथड इस, इस मेथड से भी वही आंसर आएगा। बट सिंस एग्जाम में भाई हमको बोला होता है कि आपको इसी तरीके से करना है, मैट्राइसेस के तरीके से ही करना है, मतलब हमको ऐसे ही करना है। जैसे इस क्वेश्चन में साफ बोला है कि आपको इन्वर्जन मेथड से ही करना है, तो बच्चों यहाँ पे हमको इसको इन्वर्जन मेथड से ही सॉल्व करना है, कंप्लीट करना है। अब वो कैसे और कैसे करेंगे क्या है, तो इसके लिए आप प्रीवियस वीडियो जरूर देखें। मैं एक बार आपको बता देता हूँ। इन्वर्जन मेथड यानी कि बच्चों कुछ ऐसा, ये हमने लास्ट हमारे वीडियो में देखा हुआ था। तो आज कहानी स्टार्ट कर रहे हैं। ये आपका मैट्रिक्स है बच्चों। पहला काम इन्वर्जन मेथड हो या रिडक्शन मेथड हो, पहला काम होता है कि उसको मैट्रिक्स के फॉर्म में कन्वर्ट करो। तो मैट्रिक्स के फॉर्म में कैसे, यानी कि बच्चों A X is equal to B का फॉर्म, ए यानी कि कोएफिशिएंट, एक्स यानी कि वेरिएबल, बी यानी कि कांस्टेंट। कोएफिशिएंट देखें तो एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ पे वन है बच्चों, वाई का टू है। सिमिलरली यहाँ पे एक्स का टू है, वाई का थ्री है। यहाँ पे आ जाएगा बच्चों एक्स और वाई हमारे variable is equal to B यानी कि बच्चों हमारा कांस्टेंट टू एंड थ्री। ये है A X is equal to B form. आप इसको देखेंगे ये मेरा मैट्रिक्स ए बच्चों, ये X is equal to B. अब मुझे पता है इन्वर्जन मेथड है, तो मैंने आपको पहला स्टेप सिखाया कि बच्चों एक्स इक्वल होता है ए इनवर्स बी के। कैसे, आप प्री मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ ए इनवर्स से। ये स्टेप लिखना कंपलसरी है बच्चों। ये हमने दोनों तरफ प्री मल्टीप्लाई किया, आप लिख लेंगे यहाँ पे we did pre multiplication, pre multiplication. अब ए इनवर्स ही आइडेंटिटी होता है बच्चों, ये हमको बचपन से पता है, is equal to A inverse B. तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी ए इनवर्स बी। तो मतलब मुझे इसको वन बोल दिया मैंने, मतलब बच्चों मुझे ना ए इनवर्स की जरूरत है। किसकी जरूरत है बच्चा लोग? ए इनवर्स। ए इनवर्स निकालना है। ए इनवर्स आया, बी ए रहा, यहाँ रखेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, क्वेश्चन खत्म। ए इनवर्स निकालना है। मैंने लास्ट लेक्चर में ए इनवर्स निकालने का ट्रिक भी सिखा दी है, यहाँ ट्रिक नहीं चलेगा, मैं ट्रिक यूज कर रहा हूँ, मैं नहीं करता हूँ, नहीं आप भी मेरे को देख के आलसी हो जाएंगे और आप भी जो है गड़बड़ करेंगे। तो आ, मैं जो है देखो ये मेरा ए है बच्चों, इनवर्स निकालना है, you can by find by transformation और बाय एडजॉइंट, कैसे भी कर सकते हैं। मैं ट्रांसफॉर्मेशन से करता हूँ, जल्दी होगा, थोड़ा सा दिमाग ज़्यादा लगता है लेकिन ये टाइम बचाता है ट्रांसफॉर्मेशन। तो देखो ये बच्चों आपका ए है, वन टू टू थ्री, पहले तो डिटर्मिनेंट चेक करो इनवर्स निकालने से पहले, थ्री माइनस फोर बच्चों minus one which is non zero, तो इसका मतलब है कि ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। अब बस हमको ए इनवर्स निकालना है। अब हमको पता है कि ए इनवर्स निकालने का मतलब है बच्चों A into A inverse identity होता है। ए आपका है one two two three, A inverse is equal to identity है बच्चों आपका वन जीरो जीरो वन। अब अगर इसको आइडेंटिटी बनाना होगा, ट्रांसफॉर्मेशन यही बोलता है भाई इसको आइडेंटिटी कन्वर्ट करो, आप एडजॉइंट से भी करो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं। आप, मैं तो सीधे ट्रिक से कर सकता था, खट खट खत्म, लेकिन नहीं, अपन एक एक स्टेप कर रहे हैं। तो अगर मुझे इसको जीरो, देखो मैं रो ट्रांसफॉर्मेशन यूज़ करूँगा फटक से इसको जीरो करने के लिए, तो are to पे effect, R two minus two times R one, so बच्चों ये वन टू, ये जीरो हो गया, यहाँ थ्री है, टू टू ज़ा फोर, माइनस वन हो जाएगा बच्चों। A inverse is equal to same process यहाँ पे, it is two minus two one. अब थोड़ा सा स्पीड मेरी तेज चल रही है, आप आराम आराम से करें, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो बच्चों मेरे को नेक्स्ट स्टेप में इसको जीरो करना है, तो मैंने आर वन पे उंगली किया, आर वन प्लस कर दिया है क्योंकि इसके पास माइनस है, two times R two, so ये हो जाएगा one zero zero minus one. Same process यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये वन है, माइनस हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, तो ये बच्चों माइनस थ्री बचेगा और ये टू हो जाएगा माइनस टू वन। अब जो है इसको देखो बच्चों माइनस से अगर मल्टीप्लाई कर दूँ तो काम खत्म, तो बस माइनस से मल्टीप्लाई करना है are to को, are to को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया मैंने, सो ये बन गया identity into A inverse is equal to minus three two two minus one. So बच्चों आपका इनवर्स आपके सामने है minus three two two minus one. I think सबको ये स्टेप चमका होगा। मैंने ट्रिक सिखाया था, मैं तो सीधे आंसर निकाल सकता था। मैंने क्या बोला था बच्चों, जो भी है पहले इसका डिटर्मिनेंट निकालो। तो डिटर्मिनेंट क्या है, देखो इनवर्स निकालने का ट्रिक, अगर मुझे सीधे आंसर निकालना होता तो मैं क्या करता, सपोज ये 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 नहीं है मेरे पास, मैं सीधे आंसर लिखने वाला हूँ, ये सारे स्टेप गायब, तो मेरा आंसर होता है वन अपॉन डिटर्मिनेंट, इनवर्स होता है वन अपॉन डिटर्मिनेंट। मैंने क्या बोला है, इन दोनों को रिवर्स करो, इन दोनों को माइनस से मल्टीप्लाई करो, लेकिन आप ऑब्जर्व करेंगे जिस दिन अंदर माइनस से मल्टीप्लाई किया माइनस वन है, so it is minus three minus one two two. So बच्चों आंसर वही आया जो पहले था, सेम आंसर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि वही आंसर आया है हमको जो आंसर हमको पहले मिला था, और ये मिल गया ए इनवर्स। ये ट्रिक था, आप ट्रिक से भी कर सकते हैं, मतलब देख सकते हैं, कर नहीं सकते, एग्जाम में आपको कंपलसरी प्रॉपर पूरा लिखना होता है। So we got inverse, ultimately हमारे पास इनवर्स आ गया, हमको लीनियर इक्वेशन सॉल्व करना है, एक्स और वाई निकालना है। तो बच्चों मुझे पता है अगर इस ए इनवर्स को मैं उठा के यहाँ पे रख दूँ, सो जिस दिन मैंने ए इनवर्स को उठा के यहाँ रखा, दोनों मल्टीप्लाई होंगे और मेरा काम खत्म हो जाएगा। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन बच्चों थोड़ा नहीं दिखेगा, या तो मैं थोड़ा सा इसको स्मॉल कर दूँ, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ पे A is equal to A inverse B है मेरा equation number one, x is equal to होना चाहिए था यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे x है, मैंने a लिख दिया है by mistake, x is equal to. So बच्चों x is equal to मुझे पता है वो है a इनवर्स b, या आप यहाँ पे ऐसा लिखें put put A inverse in equation number one. तो देखो x is equal to, यानी कि x is equal to हो गया a इनवर्स, यानी कि बच्चों minus three two minus one, and आपका b है, b यानी कि कांस्टेंट बच्चों वो है मेरा टू थ्री। तो मेरे पास x की वैल्यू है ये, अब इसको क्या मल्टीप्लाई कर दो, खत्म। अब x कौन है बच्चों, वो है x and y is equal to, यहाँ पे देखो मल्टीप्लाई होते ही माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस सिक्स प्लस सिक्स, ऐसे ही है first row first column, then second row first column, two two ज़ा फोर माइनस थ्री। सो बच्चों यहाँ पे x और y की वैल्यू आपकी बराबर आ रही है जीरो और वन के। सो दिस इंप्लाइज x हो जाएगा जीरो, कंपेयर कर देंगे, एंड y हो गया one. We have done with linear equation. आप इसको कई तरीकों से बचपन में करते आए हैं। ये इन्वर्जन मेथड है जिससे उसी लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करेंगे जिनके हमने तमाम तरीके सीखे टेंथ क्लास से लेके अब तक। सो ये तरीका है इन्वर्जन का बच्चों, बस तरीका याद कर लो। क्वेश्चन आपके सामने कोई आए आप उखाड़ लेंगे। एक सवाल का खाली कंसेप्ट चमकना चाहिए आपको। कंसेप्ट ये बोलता है कि जो भी लीनियर इक्वेशन है, जो भी हमारा लीनियर इक्वेशन है, उसको इन्वर्स लाओ, इन्वर्स को रखो, मल्टीप्लाई करो। अब इन्वर्स लाने के तरीके हमने बच्चों बचपन से, मतलब लास्ट लेक्चर में हमने सीखे हैं, ट्रांसफॉर्मेशन से लाओ, चाहे एडजॉइंट मेथड से लाओ, चाहे ट्रिक से लाओ। ट्रिक से एग्जाम में नहीं लाना, काम हो गया। ये था आपका क्वेश्चन नंबर वन एंड महाचिंदी क्वेश्चन है। आई होप आप सबको समझा होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू है x plus y is equal to four, x plus y is equal to four and two x minus y is equal to five. तो बच्चों पहला टास्क यही है कि आप इसको जो है मैट्रिक्स के फॉर्म में कन्वर्ट करें। तो बच्चों अगर देखोगे तो ये मैट्रिक्स के फॉर्म में कुछ इस तरीके से दिखेगा, वन वन टू माइनस वन, यहाँ पे वेरिएबल है हमारे एक्स वाई। देखो ये टू वेरिएबल वाले हैं सारे, थ्री वेरिएबल वाले अभी दिख ही नहीं रहे, आएंगे तो अपन देख लेंगे उसको भी। अब क्या ये बच्चों A x is equal to B का फॉर्म है, मुझे पता है ए इनवर्स प्री मल्टीप्लाई कर दिया ए इनवर्स से, तो ये तो याद हो जाएगा, आई होप सबको याद हो जाएगा। तो ये आई हो गया, इतने स्टेप रट लो। एक्स इज इक्वल टू होता है बच्चों A inverse B set one. अब ए क्या है मेरा, ए है मेरा one one two minus one. So अगर पहले तो मुझे इसका डिटर्मिनेंट निकालना होगा, minus one minus two which is minus three which is non zero, so therefore A inverse exist करेगा बच्चों। अब आप ए इनवर्स निकाल लें और रख के मल्टीप्लाई कर लें। तो चलो ए इनवर्स ट्रांसफॉर्मेशन से ही निकाल रहा हूँ मैं, आप आप चाहे जिससे निकालें। तो मुझे पता है कि A into A inverse is equal to identity होता है बच्चों, चलिए, सो मेरा ए है one one two minus one into A inverse is equal to identity होता है बच्चों one zero zero one. Row transformation use करते हैं तो रूल क्या बोलता है, पहले कॉलम पे इफेक्ट वन जीरो, तो इसको जीरो बनाने के लिए are to पे उंगली करना पड़ेगा, R two minus two times R one, ये बच्चा भी कर लेगा। आप आपको इतनी हैबिट हो जाएगी रो ट्रांसफॉर्मेशन की कि याद हो जाएगा। इतने क्वेश्चन में ट्रांसफॉर्मेशन की करा दे रहा हूँ आपको, ठीक है। सो बच्चों टू माइनस टू जीरो, यहाँ पे माइनस वन है, माइनस टू माइनस थ्री हो जाएगा। A inverse is equal to one zero, यहाँ पे देखो two minus two and one. अब देखो इसको जीरो करने के लिए ना यहाँ वन होगा तो मेरे को ज़्यादा ईजी हो जाएगा, तो मैं क्या कर रहा हूँ ना, इसको पहले पहले वन बना, वन बनाने के लिए मैंने are to में उंगली किया, इफ टेंशन नहीं लेना, कोई दिक्कत नहीं होगी। माइनस वन बाई थ्री से are to को मल्टीप्लाई किया, तो ये वन वन जीरो वन हो गया। A inverse is equal to same यहाँ पे वन जीरो, ये टू बाई थ्री हो जाएगा, ये माइनस वन बाई थ्री हो जाएगा। अब क्या है भाई, इसको जीरो करना है, कहाँ हो गया अपन। अब बच्चों इसको जीरो करना है, इसको जीरो करने के लिए R one minus R two, R one minus R two जैसे किया ना मैंने, ये वन जीरो जीरो वन हो जाएगा। A inverse is equal to, बच्चों यहाँ भी प्रोसेस देखना, R one minus R two, one minus two by three, देखो one minus two by three cross multiply करोगे थ्री माइनस टू बाई तो one by two, one by three बचेगा। अच्छे से देखना, ये जीरो है तो भाई माइनस माइनस प्लस होके वन बाई थ्री हो जाएगा, ये टू बाई थ्री, ये माइनस वन बाई थ्री। तो अब आपको ए इनवर्स साफ साफ दिख रहा होगा बच्चों, किसका ए इनवर्स हो गया, A inverse is equal to one by three common निकाल लो, कॉमन सबके पास है, one one two minus one, one one two minus one. अगर मैं बाय ट्रिक निकालता तो देखो क्या होता, वन अपॉन डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट क्या आया था इसका माइनस थ्री, तो वन बाय माइनस थ्री, ये दोनों रिवर्स और ये दोनों में माइनस से मल्टीप्लाई, मतलब तीन जन के पास माइनस होता है, जिस दिन माइनस मल्टीप्लाई आएगा एक के पास माइनस बचेगा। राइट आंसर है एकदम, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या स्टेप है भाई, पुट कर दो A inverse in equation one. जैसे ही आप इक्वेशन वन में रखेंगे ना इसको, ये मेरा इक्वेशन वन है, तो x is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, A inverse one by three है बार one one two minus one into B, B क्या है मेरा फोर फाइव, तो x is equal to हो गया, x यानी कि एक्स वाई जेड हो गया, X Y is equal to, बच्चों देखो मल्टीप्लाई करते हैं, first row first column, four one ज़ा फोर, फाइव वन ज़ा फाइव, ऐड होगा नाइन होगा। अब थोड़ा सा कैलकुलेशन तेज कर लो, टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, एट माइनस फाइव थ्री होगा। सो देखो वन बाई थ्री से अंदर मल्टीप्लाई होते ही कहानी गोल हो जाएगी और ये बन जाएगा थ्री वन, तो इससे आपका x मिल गया थ्री एंड बच्चों लोग y मिल गया वन, और हमारी कहानी कंप्लीट हो गई। We got our x and y, x and y इसमें रख दो, थ्री प्लस वन फोर, राइट है बच्चों, आंसर एकदम परफेक्ट है। और ये तरीका है इन्वर्जन मेथड का, महाचिंदी। अब तो आपको मतलब रट, रटा हो जाएगी चीज़ें, रटी रटी हुई जैसे लगेंगी। चलिए एक क्वेश्चन और है, वैसे तो मैं होमवर्क देता आपको कि भाई आप खुद ट्राई करें, इजी चीज़ है, कुछ भी टफ नहीं है, आपके करने लायक तो है, आप करें, डाउट आता है तो पूछें, वो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि स्पून फीडिंग मैं करता रहूँगा, एक एक सवाल हर एक सवाल कराऊंगा तो भी आप, आपकी खोपड़ी खुलेगी नहीं ना कभी। मैथ्स में तो जितना ज़्यादा आप करेंगे ना, कंसेप्ट समझने के बाद जितने नंबर ऑफ सवाल ज़्यादा आप अटेम्प्ट करेंगे उतनी मैथ्स आपको चमकना स्टार्ट हो जाएगी। बस सबसे पहले तो मैथ्स चमकाने के लिए ना, मैथ्स आपकी खोपड़ी में फिट हो तो उसके लिए हैबिट डालो कि लेके बैठो। मैथ्स जिस दिन आप लेके बैठे गए ना, आप, आप उसको समय देने लगे तो वो आपको मार्क्स देने लगेगी। बात समझ रहे होंगे मेरी। जैसे आप कहीं समय देते हैं, क्यों देते हैं? ताकि आप उसको सीख सकें, उस चीज़ को समझ सकें। मैथ्स बस वही है कि आप जितना ज़्यादा समय इसको देंगे उतना भाई आपके लिए फ्रूटफुल होगा, ठीक है। तो आप करेंगे इस क्वेश्चन को, मैं नहीं कर रहा, मैंने बता दी है, आप करो, डाउट होगी तो डाउट पूछो कमेंट में, ठीक है। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ बच्चों। दो क्वेश्चन मैंने किए, एक आपके लिए केवल रखा है, यहाँ पे भी एक दो मैं करूँगा, बाकी आपके लिए रख दूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट is reduction method. बच्चों रिडक्शन मेथड भी मैंने आपको सिखा रखा है कैसे करना है। कुछ नहीं, मैट्रिक्स फॉर्म में लाओ, अपर या लोअर ट्रायंगल बनाओ, केवल रो ट्रांसफॉर्मेशन एप्लीकेबल होगा, उसके बाद मल्टीप्लाई करो, कंपेयर करो, सेम कहानी है उसके आगे। यहाँ पे आपको इन्वर्स नहीं लाना है, यहाँ पे आपको रिड्यूस करना है, रिडक्शन फॉर्म में रिड्यूस, चीज़ों को छोटा करना है, छोटा in the sense only upper and lower triangle में कन्वर्ट करना है, आइदर अपर ट्रायंगल बच्चों या लोअर ट्रायंगल, दो में से एक में कन्वर्ट करो, खेल खलास। चलो पहले तो मैट्रिक्स फॉर्म बनाते हैं बच्चा लोग। A X is equal to B हमारा मैट्रिक्स फॉर्म होता है। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे ए तो टू वन थ्री फाइव, ये मेरा मैट्रिक्स फॉर्म हो गया। यहाँ पे X Y is equal to five three, five and minus three sorry, ये हमारा क्वेश्चन है बच्चों, two one three five X Y and five minus three, ये ये अपना क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन को हमको रिडक्शन मेथड से सॉल्व करके एक्स और वाई ढूंढना है। तो रिडक्शन मेथड क्या बोलता है ना, या तो अपर या तो लोअर। तो देखो अपर या लोअर बनाने में या तो आप इसको जीरो बना लें और या तो इसको किसी एक को जीरो बना लें, दोनों टफ है। अपर इसको बनाना है तो भी मेहनत है, इसको भी, क्योंकि यहाँ वन नहीं है, यहाँ वन होता तो जल्दी हो जाता काम, बहुत आसान हो जाती चीज़ें। लेकिन ठीक है, क्या कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते तो क्या सॉल्व करें, मेहनत करें और इसका आंसर निकालें। तो मैं थ्री को कोशिश करता हूँ ज़ीरो बनाने की, आप समझना थ्री को ज़ीरो बना रहे हैं, अगर नहीं समझ आए तो बताना। देखो ये थ्री है ना बच्चों, are to में है, ये are to, ये रो टू है, और थ्री जीरो कब बन सकता है, when three minus three हो जाए, एक ही केस है जब वो जीरो हो जाएगा। तो मेरी कोशिश है कि मैं उसको थ्री माइनस थ्री लाऊं उसके बाजू में। अब इसके बाजू में थ्री कैसे आ सकता है बच्चों, देखो ये are to है, मेरे को माइनस करना है, यहाँ पे थ्री होना चाहिए, मतलब यहाँ थ्री are one के हेल्प से करना है, तो अगर यहाँ थ्री होता तो काम हो जाता, यहाँ वन होता तो भी जल्दी काम हो जाता, वन होता तो मैं लिख देता थ्री टाइम्स are one, पर वहाँ टू है तो मैं मेरे को टू नहीं चाहिए, मेरे को चाहिए थ्री। तो मैं ना दिमाग लगाता हूँ, सर टू को हटा देते हैं, देखो टू है, वो टू कैसे हट सकता है अगर उसके अपॉन में टू आ जाए, और थ्री चाहिए तो थ्री आ जाए, तो टू से टू मर जाएगा और वन बचने में थ्री वन थ्री हो जाएगा और मेरा काम हो जाएगा। तो मतलब सर यहाँ पे मुझे क्या करना होगा, मेरा जुगाड़ होगा यहाँ पे three by two, three by two R one. देखो फुल जुगाड़ है, जो चाहिए वो लाओ, जो नहीं चाहिए उसको डिवाइड में लाओ, तो मरेगा मरेगा, मेरे को वन देगा, थ्री वन थ्री हो जाएगा, मेरा काम हो जाएगा और वो जीरो बन गया। तो देखो बच्चों ये हो गया टू वन, ये जीरो हो गया। बाजू वाले पे भी वही इफेक्ट, are to क्या है five minus three by two, ऊपर आर वन है वन, तो ये हो गया बच्चों five minus three by two, cross multiply ten minus three by two और टेन में से थ्री सेवन बाई टू, ये हो गया बच्चा लोग मेरा seven by two. X Y को कोई इफेक्ट नहीं, देखो यहाँ पे इस पे इफेक्ट पड़ा है, दोनों मल्टीप्लाई में इसी पे इफेक्ट पड़ेगा, इस पे नहीं करना। अब सेम इफेक्ट यहाँ पे आर वन को हाथ नहीं लगाया, are to क्या है बच्चों minus three, minus three by two, उस समय आर वन क्या है ऊपर five, so minus three minus fifteen by two, तो minus twenty one by two, तो बच्चों यहाँ हो गया minus twenty one by two, समझा होगा सबको, माइनस ट्वेंटी वन बाई टू। अब देखो ये बन गया भैया प्रिंसिपल डायगोनल के नीचे जीरो, तो ये क्या बन गया अपर ट्रायंगल। बस पहला स्टेप कंप्लीट करो, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करते देखो यहाँ क्या हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई आएगा इससे, तो ये हो जाएगा बच्चों टू एक्स प्लस वाई, और जिस दिन ये मल्टीप्लाई आएगा इससे तो एक्स जीरो हो गया, एक्स जीरो हुआ तो एक वेरिएबल मिला, उसका आंसर मिल जाएगा हमको। ये जीरो हुआ तो ये हो गया seven by two y is equal to five minus twenty one upon two. अब कंपेयर करते ये इसके बराबर हो गया और ये इसके बराबर। सो now by comparison लिख देना भाई पूरी बातें, बाय कंपेयरिंग या कंपैरिजन जो भी लिखना है आपको। बाय कंपेयरिंग पहला वाला पहले वाले के बराबर होगा तो ये हो गया two x plus y is equal to five और ये बराबर हो गया seven by two y is equal to minus twenty one by two. बच्चों टू से टू मरा, y is equal to minus twenty one upon seven, seven three ज़ा, मेरे को y की वैल्यू मिल गई बच्चों माइनस थ्री है। वंस y मिल गया, रखो ना इसमें, ये तो बच्चों का काम है। पुट इसको टू बोल देते हैं, टू का है वन ही बोलेंगे, अभी तक तो वन ही नहीं बोला हमने, तो वन बोल दिया। So put y is equal to minus three in one in equation one. तो बच्चों ये यहाँ आ जाएगा टू एक्स प्लस यहाँ पे माइनस थ्री आ गया is equal to five. So two x ये माइनस होगा उधर जाएगा तो ऐड हो जाएगा, एट हो गया, तो एक्स इज इक्वल टू बच्चों चार हो गया, फोर। और यहाँ पे हमको एक्स और वाई दोनों की वैल्यू मिल गई। This is what reduction method is. कोई दम नहीं है, खाली अपर या लोअर बनाना है, बाकी मल्टीप्लाई कंपैरिजन, बाकी बच्चों जैसा लीनियर इक्वेशन सॉल्व करना है जैसा आपने बचपन में किया, और कहानी खत्म हो गई इसकी। और इसी के साथ चैप्टर की भी कहानी खत्म हो गई, इतना ही चैप्टर में पढ़ना था।
कंसेप्ट इतने ही हैं। अब नंबर ऑफ सवाल हैं कि आप कितने ज़्यादा नंबर ऑफ सवाल अटेम्प्ट करते हैं, वो तो डिपेंड करेगा भाई आपके, आपके मेहनत पे, और उसी के हिसाब से फिर आपको, अ, बोर्ड्स में मार्क्स भी मिलेंगे। अ, सीईटी के लिए अपने को काफ़ी कुछ अलग से पढ़ना पड़ेगा बच्चों, क्योंकि वहाँ प्रॉपर्टी बेस्ड सवाल आते हैं, वहाँ ऐसे सीधे इतना चिंदी सवाल नहीं पूछेगा, ठीक है। ये बोर्ड्स के लिए, बोर्ड्स में पक्का इनमें सवाल आना है। अब तो हम जितने नंबर ऑफ ज़्यादा क्वेश्चन कर पाएँ बच्चों, जितने ज़्यादा क्वेश्चंस करेंगे ना उतनी आपकी हैबिट बहुत खतरनाक होती जाएगी, ठीक है। हाँ जी भाई, चलिए सो सेकंड देखते हैं बच्चों। अब नंबर ऑफ सवाल ज़्यादा से ज़्यादा अटेम्प्ट करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दे रखा है x plus three y equal to two and three x plus five y equal to four. ये हमारा लीनियर इक्वेशन है। तो पहले तो बच्चों मैट्रिक्स फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं इसको। तो ये देखिए भाई, A x is equal to B के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो बच्चों ए यानी कि coefficients that is one three three five, ये हमारे कोएफिशिएंट है। देखो देखो वन थ्री थ्री फाइव, और वेरिएबल हैं बच्चों अपने x y is equal to हमारे जो कांस्टेंट हैं वो है टू फोर। अब वही काम करना है, पहले लोअर या अपर। देखो यहाँ पे ये वन है ना, तो भाई इसको खट से जीरो करना आसान है, तो ये अपर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मैं क्या करूँ बच्चों, are to में उंगली, R two minus three times R one, so ये हो गया मेरा वन थ्री, ये तुरंत जीरो हो गया। अब देखो are to अगला क्या है, five minus nine minus four बचेगा। यहाँ पे कुछ नहीं हाथ लगाना, is equal to same उंगली यहाँ पे, ये टू है बच्चों, यहाँ पे फोर है, four minus six minus two बचेगा। एक बार कैलकुलेट कर लो आप भी, four minus three to the six minus two एकदम राइट है। अब क्या भाई अप, अपर बन गया, खट से मल्टीप्लाई करो। जैसे ही आप मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, देखो ये इसमें मल्टीप्लाई आएगा, तो it is x plus three y and यहाँ पे minus four y is equal to two minus two. Now compare कर दो, तो बाय कंपेयरिंग लिख देना x plus two y is equal to two and your minus four y is equal to minus two बच्चों यहाँ पे, तो minus minus cancel, y is equal to two by four यानी कि हाफ हो गया। एंड वाई को जिस दिन आप यहाँ पे रखेंगे तो x plus two into half is equal to two, so two से टू कैंसिल, वन उधर सब्ट्रैक्ट करेगा, x is equal to one. Check कर लेते हैं आंसर राइट है या नहीं। देखो बच्चों एक्स वन है, यहाँ पे वन आएगा, वाई ओ ओ गड़बड़ हो गया क्या, अच्छा यहाँ थ्री था बच्चों, ये ये मिस्टेक कर दिया मैंने लिखने में, यहाँ पे थ्री है भाई, थ्री, थोड़ा ना लिखने में गड़बड़ हो गई बच्चों, क्वेश्चन जो है अपन ने उतारने में लोचा कर दिया यहाँ पे। This is x plus three y is equal to two, so y यहाँ रखते ही बच्चों ये is x plus three into half is equal to two, यहाँ पे लिख देना this is one, put y is equal to half in one, ये ये छोटे बच्चों का काम है, ठीक है। So it is x plus three by two is equal to two, ये प्लस में बच्चों वहाँ जाएगा माइनस होगा, it is two minus three by two, so two two ज़ा फोर, फोर माइनस थ्री हाफ बचेगा, तो एक्स इज ऑल्सो हाफ। तो बच्चों एक्स भी हाफ मिला है यहाँ पे, वाई भी हाफ मिला है, यहाँ रखेंगे और आप ऑब्जर्व करेंगे आंसर एकदम राइट है। तो भाई एक्स की वैल्यू हाफ है यहाँ पे, वाई की वैल्यू हाफ है। सॉल्व करने का तरीका देखो वैसे ही है, अपर या lower, multiply, compare, equation solve किया। अभी इक्वेशन सॉल्व करना बचपन का काम है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सेम वैसे ही क्वेश्चन है। अगर मैं पहले तो इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखूं बच्चों, A X is equal to B form, तो ये वो आपका दिखेगा three minus one four one, यहाँ पे आ गया आपका X Y is equal to one six. बच्चों ये क्वेश्चन है अपना, और आपको इसको अपर या लोअर, तो यहाँ पे देखो इसको ज़ीरो करना आसान है, तो मैं इसको लोअर ट्रायंगल में कन्वर्ट कर रहा हूँ। तो मैंने क्या किया, R one plus R two कर दिया बच्चों, तो फटक से एक ज़ीरो मिल जाएगा मेरे को। सो ये हो जाएगा seven, four plus three seven, minus one one zero. Same यहाँ पे रिपीट करो बच्चों, X Y is equal to ये हो जाएगा सेवन सिक्स। अब क्या है, मल्टीप्लाई कर दो, जिस दिन आप मल्टीप्लाई करोगे देखो बच्चों इसका मल्टीप्लाई इसमें, तो सेवन एक्स और ये ज़ीरो हो जाएगा, नेक्स्ट में is four x plus y which is equal to seven and six. जैसे ही आप कंपेयर करेंगे, सो ना या बाय कंपैरिजन या बाय कंपेयरिंग क्या मिल रहा है देखेंगे आप लोग कि seven x is equal to seven है बच्चों, which implies x is equal to seven by seven which is one. तो बच्चों एक्स वन मिल गया, एक्स जैसी वन मिला, मैं सेकेंड इक्वेशन मेरा मिलेगा four x plus y is equal to six. X की वैल्यू वन है यहाँ रखते ही, एक्स की वैल्यू वन है यहाँ पे रखते ही ये हो जाएगा बच्चों y is equal to two, four यहाँ प्लस में यहाँ जाएगा माइनस करेगा और टू बन जाएगा, तो ये हो गया सिक्स माइनस, और ख़त्म हो गया क्वेश्चन। आप आंसर देख लीजिए रख के यहाँ पे x कितना है वन, तो थ्री माइनस टू वन, एकदम राइट है आंसर। तो ये बहुत आसान है बच्चों, बहुत देख रहे हैं आप, विद इन दस दस सेकंड में आप खटाखट कैलकुलेशन करके ख़त्म कर देंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है इस पर, हाँ चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है। अगेन एक क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क, तीन मैंने किए, एक आप करें पर आना चाहिए। वो तीन कराने के बाद अगर आपको ये नहीं आया तो फिर मेरा पढ़ाने का कोई मतलब नहीं है, वेस्ट हो रहा है पढ़ाना। पर मेरे को उम्मीद है आप करेंगे, आप अच्छे बच्चे। चलिए अगला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बच्चों और फटाफट इस एक्सरसाइज को उड़ा डालते हैं। तो अगला क्वेश्चन है बच्चों, अच्छा ये ये ना आप बचपन में करते थे अंग्रेजी वाले क्वेश्चन, पहले इनको मैथ्स में कन्वर्ट करो और फिर सॉल्व करना वैसे ही है जैसे अभी मैंने पूरी रामायण की। अच्छा इनमें एक खास बात है ना, तो ये बोला है कि इन्वर्जन से करो या रिडक्शन से, ऐसा नहीं बोला है, बस बोला है मैट्रिक्स का यूज करो। तो आप इसको कैसे भी कर सकते हैं, इन्वर्जन मेथड से भी रिडक्शन मेथड से भी। पहले लीनियर इक्वेशन बनाओ इंग्लिश को पढ़ के, then x Y Z जितनी भी चीज़ें बोली होंगी वो ढूंढ दो। तो हम अगर पहले क्वेश्चन को रीड करें बच्चों अच्छे से, the cost of four pencil, three pen and two eraser is sixty. देखो यहाँ पे तीन बातें, पेंसिल है, पेन है एंड इरेजर है, उनके कॉस्ट, टोटल कॉस्ट का सम दे रखा हुआ है पहले में कि सिक्सटी रुपीज़ है। तो पहले मैं ना बोल देता हूँ लेट, समझो पहले इक्वेशन में कैसे बनाए लेट। अच्छा लास्ट में चाहिए भी क्या, देखो हमको कॉस्ट निकालने हर एक आइटम के, ईच आइटम का कॉस्ट निकालना। तो पहले मैंने बोल दिया लेट जो पेंसिल है ना, cost of one pencil, cost of one मतलब एक पेंसिल की कॉस्ट एक्स रुपीज है, is x rupees is एक्स रुपीज, ठीक है। फिलहाल हमने आप सिंबल बना लीजिए, ज़्यादा अच्छा है, एक्स रुपीज है। ऐसे ही बच्चों cost of one pen is Y बोल दिया, and similarly cost of one eraser मैंने जेड बोल दिया। अब मेरे पास तीनों के एक एक का आउटपुट है, मतलब एक एक चीज की कॉस्ट मेरे को पता है। एक पेंसिल कितने का, एक पेन कितने का है और एक इरेजर। अब आप मार्केट में खरीदने को साठ रुपए आपके पास, साठ रुपए की आपको चीजें खरीदनी है। अब वो साठ रुपए की चीजें हमको सिक्सटी रुपीज में, सिक्सटी रुपीज में जो जो जितना मिल रहा है वो लाना है। तो उसने बोला है कि आपने फोर पेंसिल, थ्री पेन और टू इरेजर लाए साठ रुपए में मार्केट से। तो जिस दिन मैंने चार पेंसिल ली तो मुझे चार इंटू एक्स पे करना पड़ा होगा, पहला इक्वेशन, और थ्री इंटू इतने पेन और टू इंटू इतने इरेजर मिला के हमने सिक्सटी रुपीज पे कर दिया। ये बन गया मेरा इक्वेशन नंबर वन। ऐसी सेकेंड इक्वेशन में बोला है cost of two pencil, four pen and छह इरेजर। एक अगला बंदा आपका दोस्त गया, उसने दो पेंसिल लाई, चार पेन लाए, देख ध्यान देना कौन सा क्या है, छह इरेजर लाए, सब मिला के उसने नाइन्टी पे किया। और अगले ने छह पेंसिल, दो पेन और तीन इरेजर लाए, वो मिला के उसने जो है मार्केट में सेवेंटी रुपीज पे की। तो इससे क्या हो गया ना, ये बन गया मेरा तीन इक्वेशन। अब उसने बोला कॉस्ट ऑफ ईच आइटम, यानी कि एक्स वाई जेड निकाल लो, क्योंकि एक्स क्या है, पेंसिल का कॉस्ट, वाई पेन का कॉस्ट और जेड इरेजर का कॉस्ट, और हमको तीनों मिल जाएगा। तो अब इसके आगे आपको मैट्रिक्स का यूज करके बच्चों सॉल्व करना है, ठीक है। हाँ जी भाई, सो बच्चों तीनों लीनियर इक्वेशन हमारे सामने है, बस आपको इनको सॉल्व करना है। अच्छा सॉल्व कैसे करें, आइदर रिडक्शन या इन्वर्जन, दोनों में से किसी भी मेथड से अपन कर सकते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे, पहले तो कोई भी मेथड से करो, लेकिन पहले लीनियर इक्वेशन बना लो। लीनियर इक्वेशन यानी कि बच्चों A X is equal to B form, जो कि हो जाएगा मेरा four three two two four six. अच्छा मैं इसको रिड्यूस भी कर सकता था, मैं चाहता तो इसको टू से डिवाइड करता तो ये थोड़ा और छोटा हो जाता, यहाँ पे हेल्प हो सकती थी, ठीक है। अभी स्टार्ट कर दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आएगा बच्चों X Y Z is equal to sixty ninety seventy, ये मेरा क्वेश्चन है। अब बच्चों ये थ्री क्रॉस थ्री है, अब तक हमारे पास थ्री क्रॉस थ्री आया ही नहीं था, ये सीधे जो है थ्योरेटिकल क्वेश्चन आया और वो थ्री क्रॉस थ्री पे आया। तो इसको हम कंप्लीट करते हैं पहले फटाफट, ताकि आपका ना जो खोपड़ी एकदम क्लियर रहे। अब इसको किससे करें तो इन्वर्जन आसान पड़ेगा, आप इन्वर्स निकालो, लाओ यहाँ मल्टीप्लाई करो और निकाल लो, पर मैं रिडक्शन से कर रहा हूँ, लोअर या अपर, कोई एक ट्रायंगल बनाना है मुझे, तो मैं अपर ही बनाऊंगा ताकि मैं इन तीनों को जीरो करूँ, पहले इसको, फिर इसको, फिर इसको। यही मेरा जो है ये होगा सॉल्व करने का तरीका कि बच्चों इसको जीरो बनाया जाए, फिर इसको जीरो बनाया जाए, फिर इसको जीरो बनाया जाए। अब ये देखते हैं कि इसको जीरो बनाए कैसे, तो चलो अगर ये वन हो जाए तो ज़ीरो बनाना जल्दी हो जाता है, अगर ये वन हो जाए तो, तो मैं कोशिश करता हूँ पहले इसको वन बनाता हूँ। देखो इस फोर को वन कैसे बना सकता हूँ मैं, इस फोर को वन, तो क्वेश्चन थोड़ा इजी हो जाएगा। एक बार ये वन हुआ ना, बाकी चीज़ों को देखो वन होता है, हम करते क्या आइडेंटिटी बनाने में, पहले इसको वन बनाओ ताकि बाकी चीज़ें जीरो जल्दी हो। तो मैं यहाँ भी कोशिश करूंगा पहले इसको वन बनाऊं, जबकि उसकी जरूरत नहीं है, लेकिन मैं बनाऊंगा। तो मैं इसको वन या तो सबको फोर से डिवाइड कर दूं, एक ये तरीका हो सकता है, और या तो कुछ माइनस माइनस करूं, इससे माइनस किया तो बच्चों टू हो जाएगा, तब भी वन नहीं होगा। पर अगर देखो ये टू भी हो रहा है ना तो मेरा काम हो रहा है। देखो कैसे, अगर ये टू हो गया सपोज, तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, और फिर इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा। तो ऐसा कर लेते हैं बच्चों, अपन जो है इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, ये एक केस, या दूसरा केस मैं इस पूरे को टू से डिवाइड कर दूं तो ये वन बन जाएगा, तो भी मेरा काम आसान हो जाएगा। देखो दो तरीकों से कर सकता हूं मैं इस क्वेश्चन को, या तो मैं इस पूरे को टू से यहीं पे डिवाइड कर देता तो क्वेश्चन आसान बन जाता। मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि इसको टू से डिवाइड कर देने से मेरा काम और ईजी हो सकता था। मैंने जबरदस्ती की मेहनत की, तो मेरा इक्वेशन टू ना थोड़ा सा मैं बच्चों ना चेंज कर रहा हूँ यहाँ पे, ताकि मेहनत कम करनी पड़े। कम क्या करना पड़े मैं यहीं पे कर दे रहा हूँ। देखो मैंने पहले क्या किया ना, पूरे are to को ध्यान देना, पूरे are to को मैं हाफ से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, पूरे are to को मैंने हाफ से मल्टीप्लाई किया। डरना नहीं, बहुत आसान हो जाएगा क्वेश्चन। ये देखो ये फोर थ्री टू ऐसे ही रख दिया, कुछ नहीं किया, ये बच्चों वन टू थ्री हो जा रहा है, टू से डिवाइड होते हैं वन ज़ा टू ज़ा थ्री ज़ा, और बाकी तो हो नहीं रहा डिवाइड क्योंकि उसमें कोई ना कोई ऑड है, इसमें तो सारे इवन थे और टू के टेबल ही थे लाइन से। यहाँ पे भी लेकिन टू से डिवाइड होगा तो ये हो जाएगा सिक्सटी, फोर्टी फाइव और ये सेवेंटी। अब देखो बच्चों अगर मैंने इंटरचेंज कर दिया ना, ये वन ऊपर हो गया, एक बार वन ऊपर हुआ ना, बाकी जीरो बनाना अपने बाएं हाथ का खेल है। तो मैंने ना इसमें भी उंगली कर दी R one interchange R two, तो ये हो जाएगा बच्चा लोग one two three four three two six two three forty five sixty seventy. आ गए यहाँ तक। अब क्या करना है बच्चों मुझे, अब मेरे को इसको जीरो इसको जीरो फटाफट होगा। Are to में उंगली, R two minus four times R one, तो देखो बच्चों ये हो गया वन टू थ्री, ये जीरो, पता है फोर टाइम तो जीरो ही होगा। ये देखो थ्री फोर टू ज़ा एट, थ्री माइनस एट माइनस फाइव, ये टू फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व माइनस टेन, और ये हो गया बच्चा लोग सिक्स टू थ्री। सेम यहाँ पे रिपीट कर दो भैया चीज़ें। अब देखो बाप इधर होगा कैलकुलेशन भयंकर। <laughs> ये देखो ये सिक्सटी है, सिक्सटी माइनस फोर टाइम्स ऊपर फोर्टी फाइव है, सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव फोर सा वन एटी होगा, आप कैलकुलेट कर लेना। तो ये माइनस वन ट्वेंटी हो गया और यहाँ सेवेंटी, ये हो गया मेरा पहला ज़ीरो। अब मेरा अगला ज़ीरो बच्चों ये मेरा टारगेट है, इसको मेरे को फट से ज़ीरो करना है। अब अगर इसको ज़ीरो करना है तो देखो मैं क्या करूँगा ना, देखो मैं क्वेश्चन को अभी भी और रिड्यूस कर सकता हूँ, पर बाद में, पहले इसको ज़ीरो are three में, आर थ्री में उंगली किया बच्चों, R three minus six times R one, तो देखो ये क्या हो जाएगा, ध्यान देना भाई बच्चों, ये हो जाएगा आपका वन टू थ्री वैसे ही zero minus five minus ten. अब देखो ये जीरो हो गया क्योंकि उसी उंगली को किया ही हमने। अगला देखो टू है बच्चों, आर थ्री टू है, two minus six into R one उस समय टू है, तो two minus twelve minus ten हो जाएगा यहाँ भी। और अगला थ्री है, थ्री माइनस छः थ्री कट रहा तो ये माइनस पंद्रह बचेगा। ये हो गया मेरा इतना काम। अब देखेंगे सब एक्स वाई जेड है यहाँ पे इज इक्वल टू बच्चों ये है forty five minus one twenty. देखो आर थ्री इस समय सेवेंटी है, minus six into forty five तो सेवेंटी माइनस, अब वन एटी और नाइन्टी ऐड कर दो। देखो कैसे कर रहे हैं ना, ये तो आप मल्टीप्लाई कर लो तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, चार छः चौक चौबीस, चौबीस दो सत्ताईस, दो सौ सत्तर, तो बच्चों यहाँ पे माइनस दो सौ बचा। तो ये हो गया वन जीरो जीरो। अब अगर इसको मैं जीरो कर ले जाऊँ इसको, तो मेरा काम हो गया, तो मेरे को मिल जाएगा अपर ट्रायंगल और काम हो जाएगा। देखो बच्चों यहाँ ना दो बातें हो सकती हैं, अगर मैं इस पूरे को माइनस हाफ से मल्टीप्लाई, माइनस वन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करूँ तो ये वन और टू बन जाएगा, हो रहा है इजी। ये वन होगा तो फिर इसको जीरो कर सकते हैं, ये ज़्यादा बेटर है ना कैलकुलेशन, और सिंपल हो जाएगा। तो मैंने और एक उंगली कर ली अपने मन से, कैलकुलेशन ईजी करने के लिए कर रहा हूँ, नहीं आप नहीं भी करेंगे तो चलेगा। मैंने क्या किया बच्चों, are to में उंगली कर दी, are to को माइनस वन बाय फाइव से मल्टीप्लाई किया, तो देखो ये हो जा रहा है वन टू थ्री, ये जीरो है तो इसको फर्क ही नहीं पड़ेगा, और ये वन जैसे करेंगे वन हो जाएगा, यहाँ थ्री है, और ये बच्चों मल्टीप्लाई होते हैं टू हो जाएगा, वन बाय फाइव से मल्टीप्लाई होते हैं zero minus ten minus fifteen, और यहाँ पे है आपका X Y Z is equal to, ये, ये आकाशवाणी कहाँ से हो रही है, हाँ जी भाई यहाँ देख लेंगे बच्चों। अब यहाँ पे है फोर्टी फाइव, मैंने इसको माइनस वन बाय फाइव से मल्टीप्लाई किया तो प्लस हो गया, और वन सॉरी हाँ वन बाय फाइव, तो ट्वेंटी वन ट्वेंटी को जैसे फाइव से डिवाइड करेंगे, देखो यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, ध्यान देना डिवाइड हो रही है चीज़ें। वन ट्वेंटी को जिस दिन मैंने डिवाइड किया तो कितना हो जाएगा हमारे पास डिवाइड, अच्छा सॉरी डिवाइड बाय फाइव हो रहा है, तो माइनस माइनस तो पहले प्लस हो गया, फाइव टू ज़ा टेन, तो ये हो गया टू, और बचा कितना ट्वेंटी, तो फाइव फोर ज़ा तो चौबीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस होता है, माइनस दो सौ, ये हो गया हमारा कैलकुलेशन बच्चों। अब क्या है भाई, अब मेरे को लास्ट इसको जीरो करना है, तो मैंने आर थ्री में उंगली की, आर थ्री प्लस, अब देखो टेन है तो टेन टाइम्स are to, तो ये हो गया बच्चों one two three zero one two zero zero हो जाएगा, ये तो पता ही जीरो होना है। अब देखो यहाँ क्या होगा, माइनस फिफ्टीन है plus ten into R two उस समय टू है, सो माइनस फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी, तो बच्चों ये फाइव बचेगा। अब ये अगर ये फाइव बच रहा है तो आगे के कैलकुलेशंस कर लेते हैं फटाफट। क्या हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा X Y Z is equal to ये ट्वेंटी फाइव, सॉरी फोर्टी फाइव है, ये ट्वेंटी फोर है। अब देखो ये माइनस दो सौ है, प्लस टेन टाइम्स ऊपर टू फोर्टी बैठ, ट्वेंटी फोर बैठा तो टू फोर्टी तो फोर्टी बचेगा बच्चों, वो भी पॉजिटिव ना। अब बन गया देखो, अब ये कन्वर्ट हो गया अपर ट्रायंगल में, एक बार कन्वर्ट हो गया, मल्टीप्लाई करो खेल खत्म। सो जैसे ही मैं मल्टीप्लाई करूंगा देखो बच्चों multiplication first row first column, so it is x plus two y plus three z. Next में देखो जीरो एक्स से मल्टीप्लाई तो एक्स मर गया, तो क्या बचेगा वाई प्लस टू जेड, और लास्ट वाले में only five z is equal to forty five twenty four forty. Now बस बच्चों कंपेयर कर दो, देखो कंपेयर करते हैं हमको लीनियर इक्वेशंस मिलेंगे। देखो क्या क्या मिलेगा, पहला मिल गया बच्चों x plus two y plus three z which is equal to what, which is equal to forty five. ये एक इक्वेशन हो गया। सेकेंड इक्वेशन आपकी बन जा रही है y plus two z is equal to twenty four, y plus two z is equal to twenty four. And जो लास्ट इक्वेशन मिल रही है ना बच्चों हमको थर्ड, वो मिल रही है five z is equal to forty, five z is equal to forty. इसको सॉल्व करो तो z is equal to forty by five, divide करोगे आपको एट मिल जाएगा। तो z की वैल्यू मिल गई हमको एट। बच्चों जैसे z मिला मैंने यहाँ रखा तो y plus put in two, put z is equal to eight in equation two. जैसे ही आप इसको इक्वेशन टू में रखेंगे तो देखो y plus two into eight is equal to twenty four. तो बच्चों y कितना मिल गया, आठ दूनी सोलह, सोलह वहाँ माइनस करेगा तो सिक्स बचेगा, एट बचेगा। अरे वाह y भी एट मिला, राइट है ना भैया, z eight है, एट टू तो सिक्सटीन, सिक्सटीन माइनस करेगा एट ही है बच्चों, राइट ही है। और लास्ट x और y मिल गया है, सॉरी y और z मिल गया, तो ये हो जाएगा x plus two into eight plus three into eight is equal to forty five. तो बच्चों x plus sixteen plus twenty four is equal to forty five. So x is equal to कितना हो गया, फोर्टी फाइव माइनस फोर्टी, तो बच्चों x is equal to five. तो भैया पेंसिल मिल गई पाँच रुपए की, इरेजर और पेन मिल गए आठ आठ रुपए के, एक क्वेश्चन खत्म हो गया। आंसर रख के चेक भी कर सकते हैं वैसे यहाँ पे देखो पाँच रुपए की पेंसिल मिली थी तो कितना हो गया यहाँ पे, पाँच चौक बीस हो गया, प्लस आठ त्रिक चौबीस, आठ दूनी सोलह, बराबर साठ रुपये बच्चों, एकदम परफेक्ट है, मतलब आंसर हमारा एकदम राइट है, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक्स वाई जेड रखा, रखते ही मेरे को चेक हो गया भाई सिक्सटी आ रहा है, मतलब आंसर एकदम करेक्ट है। तो ये है बच्चों theoretical question, the cost of four pencil, three pen, two eraser and इतने का है, तो एक्स वाई जेड ढूंढना था, एक एक की कॉस्ट ढूंढनी थी, मैंने मैट्रिक्स का यूज करके ढूंढ दिया। तो चिंदी था बच्चों थ्री क्रॉस थ्री, जिसको हमने रिडक्शन मेथड से सीखा, और यहाँ पे हमारा थ्री क्रॉस थ्री भी कवर हो गया जो कि नहीं था क्वेश्चन में। मैं ऐसा सोच रहा था कराना पड़ेगा अलग से, लेकिन ये इसमें कवर हो गया सारा कुछ, ठीक है। चलो next question, again theoretical question number four बच्चों।
If three numbers are added, अच्छा देखो कुछ बोला है, if three numbers are added, तीन नंबर ऐड हो रहे हैं, then their sum is two, two, उनका सम टू है। देखो तीन नंबर है बच्चों, उनको ऐड करने पे सम मिल रहा है दो, मतलब वो नंबर क्या हो सकता है, zero zero one, zero one one, कोई नेगेटिव भी हो सकता है, क्योंकि ये थोड़ी जो बोला कि इंटीजर नहीं है या नेचुरल नंबर है, तो कुछ भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने बोल दिया let the numbers are X Y Z, the numbers are X Y and बच्चा लोग जेड, उनको ऐड करने पे पहली बात तो साफ साफ बोल रही है कि उनको ऐड करने पे टू मिल रहा है, तो ये एक इक्वेशन हो गया बच्चों मेरे लिए, पहला फर्स्ट इक्वेशन मेरा यही हो गया, ये if three numbers are added their sum is two, तो ये पहला इक्वेशन बन चुका है तीनों नंबर को ऐड करने पे। आगे क्या बोला, if two times the second number, बच्चों two times the second number, अच्छा नहीं नहीं अब अब थोड़ा सा ना रुको, second number is subtracted from the sum of first and third number and we get इतना, and if three times the first number is added, तो हाँ ठीक है, कोई बड़ा छोटा नहीं बोला ना, मैं डर गया था, मतलब कहीं बड़ा और छोटा आ गया ना तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाता, फिर हमको स्मॉलर को एक्स, उससे बड़े वाले को वाई, उससे बड़े वाले को जेड, ऐसा सोचना पड़ता। कोई नहीं यहाँ पे, यहाँ पे ठीक है, मेरा पहला एक्स है, अगला वाई, अगला जेड है। If two times the second number, देखो बच्चों सेकंड नंबर मेरे लिए वाई है, उसका टू टाइम्स, तो ये देखो टू टाइम्स कर दिया। Second number is subtracted from the sum, it's subtracted from the sum of first and third, इसको सब्ट्रैक्ट करो किसमें से, फर्स्ट और थर्ड में के सम से, एंड we get eight. तो अब इसको मैं सही कर लेता हूं बच्चों, ये है x minus two y plus z is equal to eight, ऐसा लिखना चाहता था वो, कंफ्यूज कर रहा था हमको यहाँ वहां का अंग्रेजी घुमा के। आगे बोला है and if three times the three times the first number, पहले का थ्री टाइम्स, एक्स का three times is added to the sum of the second and third, is added to the sum of the second and third and will get four, then find the number. अब बच्चों देखो ये अब अब क्वेश्चन आसान हो गया, मैंने अंग्रेजी से इक्वेशन बना दिया है, अब इसको इस इक्वेशन को आपको रिडक्शन से कंप्लीट करना है, आप इसको रिडक्शन से कंप्लीट करें, पहले ये मैट्रिक्स के फॉर्म में लिखें, मैट्रिक्स से रिडक्शन से उसको छोटा करें, अपर या लोअर बनाएं, या इन्वर्जन से करें, कैसे भी करें, आप इसका एक्स और वाई जेड तीनों आप खुद ढूंढेंगे। तो भाई मैं इसके आगे नहीं कंप्लीट करूंगा, इसके आगे आप खुद करें, आंसर चेक करें राइट है या रॉन्ग है, और कमेंट में मुझे बताएं। चलिए next question, the total cost of three TVs, oh okay तीन टीवी खरीदनी है बच्चों। अगला सवाल है the cost, total cost of three TV set and two VCR is rupees thirty five thousand. मतलब आप सपोज एक शॉपकीपर हैं, आप दुकान में गए, क्योंकि तीन टीवी घर पे तो नहीं लाएंगे आप, और या तो बंगलो है भैया तो हो सकता है कि तीन टीवी लाने पड़े, तो अपन गए तीन टीवी खरीदने, तीन टीवी ली हमने, दो वीसीआर लिए और पैंतीस हजार रुपये पे करके लाए। तो अब देखो टीवी का कॉस्ट कुछ तो होगा, तो मैंने बोल दिया let one unit of TV, one unit of television का कॉस्ट है, unit cost is X rupees.
And same same VCR. अच्छा वीसीआर तो आधों को पता ही नहीं होगा, कॉस्ट इज वाई रुपीज़। देखो वीसीआर ना बच्चों पहले चलता था, अब तो वीसीआर लोग जानते ही नहीं है, ठीक है। आप, आप समझो एसी है, ऐसा सम-, कुछ भी समझ लो, ठीक है। तीन टीवी है, एक का कॉस्ट एक्स है। अब आप मार्केट गए, तीन एक्स के लिए पे किया, तो तीन टीवी ली तो एक्स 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 तीन जगह दी, तीन बार पे किया और दो वीसीआर को पे करके थर्टी फाइव थाउजेंड में ले आया। ये तो टू क्रॉस टू है बच्चों, थर्टी फाइव थाउजेंड में ले आया। ये हो गया मेरा पहला इक्वेशन, अच्छे से समझो। थर्टी फाइव थाउजेंड ना सही से लिख देते हैं, थर्टी फाइव थाउजेंड बच्चों, ये हो गया मेरा फर्स्ट इक्वेशन। अब नेक्स्ट में हमको क्या करना है बच्चों, नेक्स्ट में क्या बोला है, आगे क्या बोला है, the shopkeeper wants profit of thousand per television. देखो अब लाने के बाद क्या किया ना उसने, अब उसको बेचना है। अब उसने सोचा कि हर टेलीविजन पे मेरे को मिनिमम थाउजेंड रुपीज कमाने हैं। तो देखो एक टेलीविजन उसने लाया एक्स रुपए का था, उसको थाउजेंड और कमाने हैं, तो कॉमन सेंस है वो जितने का भी लाया था उससे थाउजेंड रुपए एक्स्ट्रा में बेचेगा, तभी उसको थाउजेंड का प्रॉफिट होगा। तो नाउ द सेलिंग प्राइस, अच्छे से सुनना, सेलिंग प्राइस जिस प्राइस में वो बेचना चाहता है वो प्राइस क्या होगा ना, सुनो बच्चों, वो होगा पहले एक्स था और थाउजेंड रुपीज उसने ऐड किया कि भैया मैं इतने में बेचूंगा, किसको, टीवी को, अच्छे से समझना। एंड वीसीआर को भी कुछ बोला है आगे देखो, thousand per television and five hundred per VCR, उसको वीसीआर पे फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट चाहिए, तो एंड वीसीआर का हो जाएगा y plus five hundred on VCR, क्योंकि वीसीआर बच्चों उसने वाई रुपीज का लाया था, फिफ्टी है, फाइव हंड्रेड उसको पर टेली वीसीआर के पीछे प्रॉफिट चाहिए, फिर वो बेचेगा। तो अब उसकी सेलिंग प्राइस हो गई वाई प्लस फाइव हंड्रेड। आगे क्या बोला है, आगे he can sell two TVs set and one VCR. उसने कितने बेचे, दो टीवी सेट और एक वीसीआर बेचा, and get the revenue of twenty one thousand five hundred. मतलब जब उसने दो तीनों नहीं बेचे, अभी दो टेलीविजन बेचा है, एक वीसीआर बेचा है, यानी कि उसने दो टेलीविजन कितने में बेचा, देखो दिमाग लगाओ, एक्स प्लस थाउजेंड में। एक टेलीविजन का कॉस्ट कितना है, एक्स प्लस थाउजेंड, तो दो बेचा तो two into x plus thousand, और एक वीसीआर बेचा है यानी कि one VCR at y plus five hundred मिला के जो रेवेन्यू उसके पास आया वो आया twenty one thousand five hundred. Then find the cost price and selling price. Cost price यानी कि एक्स और वाई निकालो, थाउजेंड ऐड करोगे तो इसका सेलिंग प्राइस मिलेगा, फाइव हंड्रेड ऐड करोगे तो इसका वाई में, तो आपको वीसीआर का सेलिंग प्राइस मिल जाएगा। अब पहले इस इक्वेशन को कंप्लीट करें बच्चों, तो ये हो जाएगा two x plus two thousand plus y plus five hundred is equal to twenty one thousand five hundred. तो ये मल्टीप्लाई होके हो गया बच्चों two x plus twenty five hundred, वहाँ जाएगा माइनस करेगा, is equal to nineteen five hundred. ये हो गया आपका इक्वेशन नंबर टू, ये इक्वेशन नंबर वन। बच्चों इससे एक्स वाई निकालो, once you got x y, यहाँ पे कॉस्ट प्राइस मिल जाएगी, इसमें रख के सेलिंग प्राइस मिल जाएगी, क्वेश्चन खत्म। देख लेते हैं, देख लेते हैं जल्दी से फटाफट फटाफट। थोड़ा स्क्रीन हमने छोटा कर दिया बच्चों। और नाउ मैं पहले मैट्रिक्स फॉर्म में लिखूं बच्चों तो ये हो जाएगा थ्री टू, और यहाँ पे है two one into x y, is equal to, यहाँ बड़े बड़े आंसर हैं, थर्टी फाइव थाउजेंड एंड नाइनटीन, गड़बड़ हो गई ना, नाइनटीन थाउजेंड है यहाँ भाई, नाइनटीन थाउजेंड बच्चों, नाइनटीन थाउजेंड होगा ना, फाइव हंड्रेड भी तो है, माइनस हुआ नाइनटीन होगा, नाइनटीन थाउजेंड, ठीक है। अब बच्चों किसी एक को जीरो करो, इसको जीरो आसान करना आसान है क्योंकि यहाँ पे वन है, तो आर वन पे उंगली किया, R one minus two times R two, तो ये हो जाएगा बच्चों देखो three minus four minus one zero two one, ये जीरो है, यहाँ पे X Y as it is बैठा है, इज इक्वल टू, देखो बच्चों यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड है, उन्नीस दूनी अड़तीस माइनस थ्री थाउजेंड, थोड़ा कैलकुलेशन अच्छा होना चाहिए अपना तो काम जल्दी हो जाएगा। अब क्या है, मल्टीप्लाई कर दो बच्चों, तो इट इज़ माइनस एक्स और यहाँ बचेगा two x plus y is equal to minus three thousand बच्चों, और यहाँ पे नाइनटीन थाउजेंड। सो कंपेयर करते ही माइनस एक्स इक्वल हो जाएगा माइनस थ्री थाउजेंड के and two x plus y equal हो जाएगा नाइनटीन थाउजेंड के बच्चों। तो यहाँ minus minus cancel, x is equal to three thousand मिल गया हमको, एंड यहाँ पे रखते ही थ्री थाउजेंड सिक्स होगा, वहाँ जाके y is equal to three two six, वहाँ जाते ही थर्टीन थाउजेंड बचेगा। कैलकुलेशन आप कर लेंगे बच्चों। So we got x is three thousand and y is thirteen thousand, यानी कि एक टीवी का प्राइस थ्री थाउजेंड है, एक वीसीआर का प्राइस थर्टीन थाउजेंड है। ये हो गया कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस हो जाएगा बच्चों, एक्स है थ्री थाउजेंड तो फोर थाउजेंड सेलिंग प्राइस हो गया इसका, और फिफ्टीन थर्टीन थाउजेंड यहीं रखते ही thirteen thousand plus five hundred selling price हो जाएगा वीसीआर का, और हमको दोनों का cost price and selling price दोनों मिल जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं है ना बच्चों? देखिए हंड्रेड परसेंट आपको समझा होगा, मेरे को ट्रस्ट है, बहुत आसान चीज़ें हैं ये, एकदम बेसिक बेसिक चीज़ें हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव तक हो गया, अच्छा खत्म हो गया बच्चों, एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया। तो भाई यहाँ तक क्वेश्चंस थे, छोटा सा चैप्टर था, एक्सरसाइज के साथ साथ चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है। मिसलेनियस में बहुत सवाल है बच्चों इसके, two A and two B दोनों का मिसलेनियस है। मिसलेनियस आप ट्राई करें, नहीं आता है क्वेश्चन नंबर के साथ कमेंट करें, मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करूंगा। अब वो कैसे किस मोड में वो तो डिपेंड आपके कमेंट सबसे आने स्टार्ट होंगे, आपको आंसर मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो स्टॉप करते हैं बच्चों, चैप्टर खत्म। नेक्स्ट लेक्चर में हम लेके आएंगे मैट्राइसेस के सीईटी के कंसेप्ट्स और प्रीवियस ईयर के बहुत सारे सवाल एंड इसकी शीट लगभग लगभग ढाई सौ से ज़्यादा सवाल करेंगे हम मैट्राइसेस में, so that CET point of view आपकी खोपड़ी एकदम क्लियर रहे, ठीक है। और हमारे लास्ट वीडियो में मैंने सीईटी की परसेंटाइल भी दी है बच्चों कॉलेजेस की, आ, कि हमें अगर कंप्यूटर साइंस में एडमिशन लेना है तो हमारी परसेंटाइल कितनी होनी चाहिए हर एक डिपार्टमेंट के लिए, हर एक कॉलेज के लिए, उसका पैकेज कितना है, सारा कुछ दे रखा है, उसको जरूर देखें और उसकी अकॉर्डिंगली ही अपनी पढ़ाई को थोड़ा सा जो है स्पीड अप कर दें सब लोग, ठीक है। चलिए स्टॉप करते हैं, bye bye, take care all of you.